Hey everyone, this is Rekha Devnani and welcome to Operation NEET. This is the second lecture on chemical coordination and integration. First lecture में बेटा हम लोग हमारा hypothalamus, pituitary gland and pineal gland को बहुत डिटेल में पढ़कर आ चुके हैं। आज हम लोग हेड से नीचे मूव करेंगे नेक की तरफ and thyroid and parathyroid gland से स्टार्ट करेंगे। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए लेट्स गेट स्टार्टेड। देखिए लास्ट लेक्चर में हम लोग ये सब कुछ पढ़कर आ चुके हैं, जिनके नोट्स आई होप कि आपने बना लिए हैं। नहीं बनाए हैं तो एक बार से वीडियो जाकर देख लीजिए, वहाँ से फटाफट बना लीजिए, नहीं तो जो हमारा चैप्टर एंड होगा ना तब मैं आपको ये सारे नोट्स जो हैं telegram channel पर प्रोवाइड करवा दूँगी। एंड telegram channel पर अगर आप नहीं हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, हर स्लाइड में आपको यहाँ पर telegram channel का एड्रेस दिया हुआ है, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग Thyroid ग्लैंड से। अच्छा, Thyroid बहुत ही कॉमन टर्म है जो कि हम लोग सुनते आ रहे हैं बचपन से। Thyroid हो गया, इनको Thyroid हो गया, उनको Thyroid की प्रॉब्लम है तो उनकी बॉडी में ये प्रॉब्लम हो जाती है। और हमने बहुत नोटिस भी अगर किया है तो हमें ये बात पता है कि जिसको Thyroid की प्रॉब्लम हो जाती है तो उसकी बॉडी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है। कोई मोटा होने लगता है, कोई पतला होने लगता है, या फिर हम देखते हैं कि उसकी बॉडी फिजियोलॉजी बहुत ज़्यादा चेंज हो गई है। तो बेटा रीज़न ये है कि Thyroid ग्लैंड जो है ना, जिससे जो हार्मोन सिक्रीट हो रहे हैं, ये बेसिकली हमारी बॉडी के मेजर फंक्शंस को मैनेज कर रहे होते हैं, मेंटेन कर रहे होते हैं। तो अगर इनका डेफिशिएंसी हो जाए या फिर एक्सेस हो जाए तो बॉडी में ड्रास्टिक चेंजेस होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो डिसऑर्डर्स कैसे होते हैं, क्या हमारे फंक्शंस हैं Thyroid ग्लैंड के, वो तो हमें पढ़ने ही हैं। सबसे पहले बात आती है लोकेशन की, जो कि बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी है आपके सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ये बताया था बेटा, जब भी आपको ग्लैंड्स याद करनी है तो आप अप से डाउन जाइए, जैसे कि हम लोग स्केलेटल सिस्टम में जाते थे। It is the best way to memorize all the endocrine glands of your body. ठीक है, हम लोग हेड में पढ़कर आए, हमने हाइपोथैलेमस को पढ़ा, उसके बाद हमने pituitary gland and pineal gland को पढ़ा। हेड रीजन की हमारी हो गई। तो जैसे ही हम लोग हेड से नेक के रीजन में आते हैं, यहाँ बेटा जो हमारा ट्रेकिया है ना, ट्रेकिया पे इस तरीके से ये रैप्ड स्ट्रक्चर है, जैसे बटरफ्लाई होती है ना, बटरफ्लाई की अगर आप पंख देखें, देखिए अगर मैं आपको ड्रॉ करके बताऊँ ना तो कुछ इस, इस तरीके से बनेगा। ये हो गया हमारा ट्रेकिया एंड ये हो गए दो बटरफ्लाई के पंख, समझ पा रहे हैं? इस तरीके से ये बटरफ्लाई शेप्ड ग्लैंड है। और अगर आप बहुत ध्यान से समझना चाहें तो अगेन हम लोग बॉटल का सहारा ले लेंगे। This is your trachea and trachea के इस तरफ और इस तरफ ऐसे बटरफ्लाई की तरह दोनों साइड पर इसके दो लोब्स अटैच्ड हैं, ऐसे, समझ पा रहे हैं? और इसी, इसी दोनों लोब्स को बीच में से अटैच करने के लिए देखिए इन्हीं दोनों लोब्स को इधर बीच में से अटैच करने के लिए एक कनेक्टिव टिश्यू का थिन फ्लैप प्रेजेंट होता है, जिसे हम लोग इस्थमस कहते हैं बेटा। समझ पा रहे हैं? ये देखिए, ये जो हम लोग स्क्रीन पर ड्रॉ कर रहे हैं, एक थिन फ्लैप यहाँ पर प्रेजेंट है जिसे हम लोग इस्थमस कहते हैं बेटा। These are your two lobes of thyroid gland जो कि आपके ट्रेकिया के दोनों साइड पर लोकेटेड है और इन्हीं दोनों लोब्स को अटैच कर रहा है आपका थिन कनेक्टिव टिश्यू का flap. It is called as isthmus, correct. अब ये दोनों लोब्स आगे से तो ऐसे हैं बेटा जो पी, जो अटैच हैं आपके, this is the ventral side of your trachea obviously, ठीक है। आगे से तो ऐसे इस्थमस अटैच्ड है, बट बैक साइड में अगर आप देखें तो ध्यान से देख लीजिए यहाँ पर, अगर आप बैक साइड में देख पा रहे हैं तो ये अटैच्ड यहाँ पर नहीं है, करेक्ट। देखिए होगा क्या, होगा क्या, ये आप डायग्राम NCERT में अब बड़े ध्यान से देख लीजिए। These are the two lobes, समझ पा रहे हैं। वाइट कलर अगर आपको नहीं दिख रहा है तो we can use the red colour. These are the two lobes, अरे these are the two lobes, okay, these are the two lobes. पहले स्ट्रक्चर लोकेशन समझ गए ना तो आगे की चीज़ें फिर इजी लगती है। These are the two lobes and इनके बीच में ये जो कनेक्शन है इट इज इस्थमस, ठीक है। And it is obviously the ventral side, NCERT में भी मेंशन है, it is the ventral side, ठीक है। एंड बैक साइड में अगर आप देखें तो ये कंप्लीट इसको रैप नहीं कर रहा है, जहाँ पर Parathyroid ग्लैंड प्रेजेंट है, जिनके बारे में हम लोग इसके आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। वेंट्रल एंड डोर्सल साइड क्या है ये बेटा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना। आप ऐसे समझ लीजिए कि ये आपका नेक है, यहाँ पर बटरफ्लाई बनी हुई है एक, एंड ये आपकी Thyroid ग्लैंड है, करेक्ट। वापस से आ जाइए, Thyroid ग्लैंड का आपको स्ट्रक्चर समझ में आ गया तो ये बहुत बड़ी आपकी एक कहते हैं ना जंग जीत ली हमने, वो वाला सिस्टम है, ठीक है। इसके बाद में जैसे ही आप इस Thyroid को देखेंगे तो these are the two lobes, okay, यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं, अ, two lobes, these are the two lobes, ठीक है। एंड ये इंटरकनेक्टेड है विद द इस्थमस, इस्थमस, ठीक है। And it is the flap of connective tissue, flap of connective tissue. ये सारी बातें जो मैं आपको बता रही हूँ ये NCERT की ही है बेटा, समझ रहे हैं? ये सारी बातें NCERT की ही है, मैंने कुछ अपनी साइड से ऐड ऑन नहीं किया है, ठीक है। This is the butterfly shaped gland, uh, connected by a, uh, flap of connective tissue called isthmus, correct. ये हो गया आपका location and located on either side of trachea, जो कि NCERT की लाइन्स हमने मेंशन की हुई है नोट्स में भी, डोंट वरी। अब इसके बाद में जैसे ही हम इस ग्लैंड को कट करके देखेंगे, it is necessary to cut this gland. अगर हम इस ग्लैंड को कट करके देखेंगे बेटा, इसको अगर हम कट करके देखें, मान लीजिए कि ये पीस हमने ले लिया और अब हम इसको देख रहे हैं कट करके, ठीक है, इसको हम देख रहे हैं कट करके, तो मान लीजिए इतना पोर्शन हम देख रहे हैं इसका, ठीक है। तो जैसे ही हम इसको कट करके देखेंगे, अंदर की एनाटॉमी स्टडी करने जाएँगे, तो अंदर बेटा पूरे में टिश्यू फैला हुआ है, जिसे हम लोग स्ट्रोमल टिश्यू कहते हैं। क्या कहते हैं? Stromal tissue.
ठीक है। एंड इनके बीच बीच में कुछ फॉलिकल्स प्रेजेंट है, इस तरीके से कुछ प्रेजेंट है इनके बीच बीच में फॉलिकल्स, करेक्ट है। And these follicles are lined by follicular cells. बाहर से लाइनिंग कर लेते हैं, अंदर से भी कर सकते हैं, बाहर से भी कर सकते हैं। कंप्लीटली ओवरऑल तो हमें इसके चारों तरफ ही लाइनिंग बनानी है, एक ही पर हम बना रहे हैं बेटा, ठीक है, सभी पर है ये। These are the follicular cells, follicular cells. तो ये बात समझ में आई आपके। अगर हम Thyroid ग्लैंड को कट करके देखें, अंदर से स्ट्रक्चर देखें उसका, तो वहाँ पर मेन एरेना बना हुआ है स्ट्रोमल टिश्यू का, जिसके बीच बीच में कुछ फॉलिकल्स प्रेजेंट हैं और ये फॉलिकल्स सराउंडेड हैं बाय फॉलिक्यूलर सेल्स, ठीक है। These are obviously these all are, all are follicles, ठीक है, जिन्हें हम लोग Thyroid फॉलिकल्स भी कहते हैं। इनके अलावा बेटा इनके पास में एक और चीज़ प्रेजेंट होती है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताऊं, ये जो फॉलिक्यूलर सेल्स है ना बेटा, यही बनाती हैं Thyroid हार्मोन और इस Thyroid हार्मोन को इन फॉलिकल के अंदर स्टोर करती है। And thyroid gland is the only gland who stores his secretion या इट्स सेक्रेशन इटसेल्फ। अपना सेक्रेशन खुद स्टोर करने का काम सिर्फ और सिर्फ Thyroid ग्लैंड का ही है। It is the only gland which stores its secretion, ठीक है। अच्छा, अब आप कहेंगे मैम पिट्यूटरी ग्लैंड भी तो कहीं ना कहीं स्टोर कर रही थी, हमने पढ़ा था पोस्टीरियर पिट्यूटरी से स्टोर कर रही थी कुछ हार्मोन्स को, तो वो बेटा हाइपोथैलेमस के जो हार्मोन्स थे उन्हें स्टोर करके सेक्रेट कर रही थी, बट अपने हार्मोन स्टोर नहीं कर रही थी। It is the only gland which stores their secretion, ठीक है। यहाँ पर फॉलिकल्स में क्या हो जाएगा, इनका जो भी ये Thyroid हार्मोन प्रोड्यूस करेंगी फॉलिकल्स में स्टोर हो जाएगा, ठीक। अच्छा, इनके अलावा फॉलिकल्स के पास में यहाँ पर कुछ सेल्स प्रेजेंट होती हैं जिन्हें हम लोग कहते हैं पैराफॉलिकुलर सेल्स। ये बेटा वर्ड NCERT में मेंशन नहीं है, बट NCERT में कुछ थोड़ा सा बताया हुआ है, तो इसे आप लिख लीजिएगा। These are parafollicular cells, parafollicular cells, ठीक है, जो कि एक अलग हार्मोन बना रही होती है, ठीक है। तो Thyroid हार्मोन कौन बनाएगा? Follicular cells. कौन सा हार्मोन बनाएंगी बेटा ये? Thyroid hormone. एंड ये Thyroid हार्मोन बनते हैं बेटा बेसिकली दो टाइप के, one are called as T three, T four and another is called as T three, जिन्हें कलेक्टिवली हम लोग कहते हैं Thyroid हार्मोन। समझ रहे हैं, इनमें से कोई एक Thyroid हार्मोन नहीं है, इन्हें हम लोग कलेक्टिवली कहते हैं Thyroid हार्मोन। ये बात आपको पता होनी चाहिए बेटा, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा डॉक्टर्स आपको Thyroid का टेस्ट देते हैं, तो वो ही आपको कह देते हैं बेटा Thyroid का टेस्ट करवा के आना है, जबकि आपके प्रिस्क्रिप्शन में जो साइड में वो सेक्शन बना हुआ होता है वहाँ लिखा होता है T three and T four का टेस्ट है।
वो कभी भी सिर्फ टी थ्री का या टी फोर का टेस्ट नहीं करवाते हैं। Thyroid हार्मोन इन दोनों को हम लोग कलेक्टिवली कहते हैं बेटा, इतनी बात आपको याद रखनी है, ठीक है। Thyroid हार्मोन जो कि है आपके T four and T three. T four and T three की फुल फॉर्म अगर देखी जाए तो T four stands for tetra iodo thyronine, tetra iodo thyronine, जबकि टी थ्री को हम लोग कहते हैं ट्राई आयोडोथायरोनिन, ठीक है। तो ये बात तो क्लियर है ना कि इधर, अ, आप लोग इतनी जीओसी तो पढ़कर आए हैं कि ट्राई मीन्स थ्री और आयोडो अगर आगे लगा हुआ तो इसका मतलब ये है कि Thyroid ये जो हमारा हार्मोन है इसमें तीन आयोडीन के मॉलिक्यूल लगे होंगे एंड टेट्रा में लगे होंगे फोर, तभी इन्हें हम लोग T four and T three कहते हैं, ठीक है। तो tetra iodothyronine and try iodothyronine. अब इसमें अगर आयोडीन है तो इसका मतलब ये बात आपको यहाँ से समझ आ जानी चाहिए बेटा कि हमारे जो Thyroid हार्मोन है इनको प्रोड्यूस करने के लिए हमें आयोडीन की रिक्वायरमेंट है, समझ रहे हैं। तो अगर आपकी डाइट में आयोडीन कम या ज़्यादा हुआ तो ये अफेक्ट कर लेगा आपकी सिंथेसिस और सिक्रीशन का जो रेट है Thyroid हार्मोन के, समझ रहे हैं। तो आयोडीन कहीं ना कहीं यहाँ पर नेसेसरी है। तो इन दोनों में क्या यूज़ हो रहा है बेटा, आयोडीन, ठीक है। अब ये आपने डाइट में कम लिया ज़्यादा लिया वो अफेक्ट करेगा आपकी सिंथेसिस की जो रेट है, rate of secretion, rate of secretion and synthesis of thyroid hormone को, ठीक है। इतना तो हो गया ये आपका Thyroid हार्मोन जो फॉलिक्यूलर सेल्स सेक्रीट कर रही है। दूसरा मैंने आपको बताया यहाँ पर पैराफॉलिकुलर सेल्स भी प्रेजेंट होती हैं, और पैराफॉलिकुलर सेल्स का जो, अ, हार्मोन है ना वो हम यहीं पर लिख लेते हैं और यहीं पर NCERT में एक छोटी सी लाइन दी हुई है, खत्म हो जाएगी। पैराफॉलिकुलर सेल्स एक और हार्मोन सेक्रीट कर रही होती हैं बेटा, जिसे हम लोग टीसीटी कहते हैं। It stands for thyrocalcitonin. TCT stands for thyrocalcitonin. आप फुल फॉर्म लिख लीजिएगा, यहाँ पर स्पेस नहीं है उतना मेरे पास। TCT stands for thyrocalcitonin and ये थायरोकैल्सिटोनिन बेटा, कैल्सिटोनिन स्टैंड्स फॉर कैल्शियम, ये बेटा आपके ब्लड के कैल्शियम लेवल को रेगुलेट करता है। It regulates, यहाँ पर लिख लीजिएगा आप, नोट्स में आगे लिखा हुआ भी है, don't worry, regulates. अच्छा ये डायग्राम आप ज़रूर बना लीजिएगा अपने नोट्स में, क्योंकि इससे ना आपके जितने भी NCERT के पॉइंट्स हैं आपको ऐसे चुटकियों में लर्न हो जाएंगे। अभी हम पढ़ेंगे, आप देखेंगे कि ये तो इतने से डायग्राम में हमने सारी बातें बता दी है। तो regulates blood calcium level, regulate blood calcium level, ठीक है। क्या करता है ये, जो आपका ब्लड है ना उसमें अगर कैल्शियम ज़्यादा है तो उसे कम करता है। तो जैसे ये, अ, हमारे ब्लड का कैल्शियम को कम कर रहा है, इसका मतलब ये कैल्शियम कम कर रहा है, कम स्टैंड्स फॉर हाइपो, तो इसे हम ये कह सकते हैं it is the hypocalcemic hormone, कह सकते हैं हम it is the hypocalcemic hormone, ठीक है। लिख लीजिएगा ये बात, it is the hypocalcemic hormone, ठीक है, अगर ब्लड में कैल्शियम ज़्यादा है तो उसे कम करने में ये हेल्प करता है। ठीक है, तो ये पैराफॉलिकुलर सेल्स का एक ही हार्मोन है, उसका फंक्शन हमने यही लिख लिया, ये बात यहाँ खत्म हो गई। फॉलिकुलर सेल्स ने जो Thyroid हार्मोन बनाया है T four and T three, उसके बारे में हमें डिटेल में पढ़ना है बेटा। देखिए सबसे पहली बात तो ये, <clears throat> अच्छा आपकी NCERT में ना आपको एक और पॉइंट मिलेगा, कहीं लिखा होगा थायरॉक्सिन, और आप कहेंगे ये थायरॉक्सिन क्या है भाई, मैम मैंने, मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ मैम, ये Thyroid हार्मोन लिखा हुआ है, टी थ्री लिखा हुआ है, टी फोर लिखा हुआ है और थायरॉक्सिन भी लिखा हुआ है। अगर आपने इस चैप्टर को पहले कहीं पढ़ा है, अपने क्लासरूम में पढ़ा है, तो आप ये बात रिलेट कर पा रहे होंगे कि थायरॉक्सिन में मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ, जो कि NCERT में बहुत क्लियरली मेंशन नहीं है बेटा। तो ध्यान से सुनिएगा, ये जो आपका थायरॉक्सिन है बेटा, इसको ये टर्म हम सिर्फ और सिर्फ टी फोर के लिए यूज़ कर, करते हैं। ठीक है, थायरॉक्सिन, ये बात लिख लीजिएगा, ये टर्म हम लोग सिर्फ और सिर्फ टी फोर के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, तो आपके Thyroid हार्मोन में दोनों आते हैं T four and T three, जबकि थायरॉक्सिन हम लोग टी फोर को ही कहते हैं। And T four stands for tetraiodothyronine, जबकि T three stands for triiodothyronine. इसका मतलब तीन आयोडीन के मॉलिक्यूल अटैच हैं या फिर फोर आयोडीन के मॉलिक्यूल्स अटैच्ड हैं। इतनी बात क्लियर है बेटा। अब आ जाते हैं हम लोग इसके फंक्शंस पर। देखिए बेटा, ये हमारे बॉडी के फंक्शंस को बहुत ज़्यादा रेगुलेट कर रहा होता है। बहुत सारे फंक्शंस ऐसे हैं जो कि Thyroid हार्मोन से ही रेगुलेट हो रहे होते हैं। सबसे पहले जो जितना हम लोग पढ़ के आए हैं वो NCERT के पॉइंट्स एक बार देख लीजिए। लिखा हुआ है thyroid gland is composed of two lobes which are located on either side of trachea, जो कि हम लोग अभी देख कर आ गए। ठीक, both lobes are interconnected with a thin flap of connective tissue called isthmus, ये भी बात हम लोग पढ़कर आ गए। और इसमें आपको ये पॉइंट याद रखना है, thin flap of connective tissue, इधर से क्वेश्चन बहुत आ सकता है। ठीक, दूसरी बात, thyroid gland composed of follicles and stromal tissue. ठीक, फॉलिकल्स थे, छोटे छोटे से फॉलिकल्स थे और बाकी क्या था, स्ट्रोमल टिश्यू। जो फॉलिकल थे, each thyroid follicle is composed of follicular cells enclosing a cavity, एक कैविटी बना रहे थे जिसमें क्या थी, Thyroid फॉलिकुलर सेल्स थी, और ये फॉलिकुलर सेल्स क्या बना रही थी, thyroid hormone enclosing a cavity. आगे देख लीजिए, follicular cells synthesize two hormones T three and T four, जिनको कलेक्टिवली हम लोग क्या कहते हैं, Thyroid हार्मोन। ठीक, क्या कहते हैं, Thyroid हार्मोन। इतनी बात क्लियर है। जो बातें मैं आपको डायग्राम में बता के वही सेम NCERT में लिखी हुई हैं। दूसरी बात, अब T three and T four की फुल फॉर्म देखें तो ट्राई आयोडोथायरोनिन एंड टेट्रा आयोडोथायरोनिन, इसका मतलब इनके फॉर्मेशन में आयोडीन एसेंशियल है। तो आगे पॉइंट लिखा हुआ है, iodine is essential for normal rate of hormone synthesis in thyroid. Thyroid gland में अगर हार्मोन प्रोड्यूस करने हैं तो फिर आयोडीन असेंशियल है।
आगे आ जाता है next point, thyroid gland secrete a protein hormone called thyrocalcitonin which regulates the blood calcium levels. अब बच्चे यहीं पर मात खा जाते हैं, यहीं पर आप लोग गलती करते हैं कि मैम Thyroid ग्लैंड में NCERT ने हमें सिर्फ दो ही सेल्स बताई है, एक है फॉलिकुलर सेल्स और बताया है स्ट्रोमल टिश्यू जिसमें स्ट्रोमल सेल्स होंगी। एंड फॉलिकुलर सेल्स बनानी थी Thyroid हार्मोन, और वहां पे आगे लिख दिया कि प्रोटीन हार्मोन भी बन रहा है, लेकिन वहां ये बात लिखी हुई है कि thyroid gland also secretes a protein hormone, जबकि उन्होंने ये बात कहीं नहीं लिखी है कि follicular cell secrete protein hormone. समझ रहे हैं, क्योंकि फॉलिकुलर सेल्स बनाती ही नहीं है, पैराफॉलिकुलर सेल्स यहाँ पर प्रेजेंट हैं जो कि आपका टीसीटी बनाती हैं, जो कि मैंने आपको मेंशन करवा दिया। रीज़न यही था कि अगर फॉलिकुलर सेल्स का ऑप्शन आ गया तो आप उसे मार्क कर देंगे, क्योंकि आपको तो यही पता है ना उन्हीं ने बनाया हार्मोन, समझ रहे हैं। तो एक ये पॉइंट आपको बहुत मैंडेटरी लर्न रखना है। एंड जो मैंने डायग्राम बनवाया है वो इसी के बगल में आप अपनी NCERT में अपने नोट्स में ड्रॉ कर लेंगे, तो ये सारे पॉइंट्स आपको रटने नहीं पड़ेंगे, करेक्ट। अब आ जाते हैं फंक्शंस ऑफ Thyroid हार्मोन। बेटा जैसे कि मैंने आपको बताया बहुत सारे फंक्शंस हमारी बॉडी में रेगुलेट होते हैं बाय Thyroid हार्मोन। जैसे कि सबसे important point regulation of BMR. BMR stands for basal metabolic rate. आपने जो भी अपने डाइजेस्टेड फूड में एब्जॉर्ब हुआ है उसका मेटाबॉलिज्म किस रेट से होगा वो आपके Thyroid हार्मोन के सेक्रेशन पर डिपेंड करता है। ये इसे काफ़ी ज़्यादा रेगुलेट करता है। जैसे कि इसमें आपके मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट आ जाएंगे, मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन आ जाएंगे, मेटाबॉलिज्म ऑफ फैट्स भी आ जाएंगे, करेक्ट। तो थोड़ा सा मैं हिंट आपको दे रही हूँ यहाँ पर। जैसे कि आपने देखा होगा कुछ Thyroid प्रॉब्लम ऐसी होती है जिसमें इंसान मोटा होने लग जाता है और कुछ Thyroid प्रॉब्लम ऐसी होती है जिसमें इंसान बहुत ज़्यादा पतला होने लग जाता है। तो नॉर्मल भाषा में घरों में ये वर्ड यूज़ किया जाता है कि सूखने वाली Thyroid है, ये मोटा होने वाली Thyroid है। उसका रीज़न यही है कि Thyroid हार्मोन अगर कम हो गया तो मेटाबॉलिक रेट स्लो डाउन हो गया, तो फैट डिपोजिशन बॉडी में स्टार्ट हो गया। It is called as hypothyroidism. And अहीं, वहीं अगर आपका ये हार्मोन ज़्यादा बनने लग गया तो मेटाबॉलिक रेट फास्ट हो गई, तो जो स्टोर्ड प्रोडक्ट होने थे वो भी स्टोर नहीं हो पा रहे हैं, वो मेटाबोलाइज हो गए, तो उसमें आप पतले हो गए, समझ रहे हैं। तो it is called as hyperthyroidism, क्योंकि Thyroid हार्मोन ज़्यादा सिक्रीट हुआ है आपका, प्रोड्यूस ज़्यादा हुआ है, सिक्रीट ज़्यादा हुआ है। तो दो टाइप की जो आपकी Thyroid की प्रॉब्लम है, it is hypothyroidism and hyperthyroidism. Hypothyroidism में आप मोटे होते जाते हैं एंड हाइपरथायराइडिज्म में आप पतले होते जाते हैं बेटा, करेक्ट। एंड नॉर्मल है तो आपकी बॉडी नॉर्मल फिजियोलॉजी फंक्शन कर रही होती है, ठीक है। तो ये तो मिसकॉन्सेप्शन आपका यहाँ से क्लियर हो जाना चाहिए अगर आपको था तो।
दूसरा इसका जो फंक्शन है वो आ जाता है आपके रेड ब्लड सेल के फॉर्मेशन को भी सपोर्ट करता है बेटा ये। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जहाँ पर आपकी आरबीसी प्रोडक्शन यानी कि आपके ब्लड को भी कहीं ना कहीं रेगुलेट कर रहा है, तो आप में खून की कमी भी नहीं होगी अगर आपका हा-, जो Thyroid हार्मोन है वो नॉर्मली प्रोड्यूस हो रहा है तो, करेक्ट। दूसरी बात, आपकी बॉडी में वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को भी मेंटेन करता है, ठीक है। आपके टिश्यू के डिफ्रेंसिएशन में हेल्प करता है। तो ग्रोइंग बेबी जो है अगर उसको Thyroid की प्रॉब्लम हो जाती है तो भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, तो जो कि हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं बेटा, ठीक है। तो दूसरी बात, स्किन पिगमेंटेशन को भी कहीं ना कहीं ये रेगुलेट कर रहा होता है। हालांकि स्किन पिगमेंटेशन हमारी मेलाटोनिन से रेगुलेट हो रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी इसे रेगुलेट करता है। अफेक्ट्स मेंस्ट्रुअल साइकिल। अब क्योंकि ये हमारी बॉडी की नॉर्मल फिजियोलॉजी को, फिजियोलॉजी को नॉर्मल होने में हेल्प करता है, कहीं ना कहीं ये मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी अफेक्ट करता है अगर इनका रेट ऑफ सिंथेसिस कम या ज़्यादा हुआ है तो। नॉर्मल है तो ये हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी नॉर्मलाइज रखता है। तो आपने ये भी सुना होगा, अगर आप गर्ल्स हैं तो आपने बेसिकली सुना होगा हाइपोथायराइडिज्म में भी जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, हाइपरथायराइडिज्म में भी मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, जो कि एक फीमेल्स की बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम है। इस सब एक Thyroid प्रॉब्लम की वजह से उन्हें मेंस्ट्रुअल साइकिल का भी जो प्रॉब्लम है वो भी झेलना पड़ता है, ठीक है। दूसरी बात, it stimulates adrenal medulla to release emergency hormone. अच्छा, ये पॉइंट NCERT में मेंशन नहीं है बट इनडायरेक्टली मेंशन है, अगेन मैं आपको बताऊंगी कैसे। देखिए, जो आपकी Adrenal gland है ना बेटा, वो इमरजेंसी हार्मोन सेक्रेट करती है, जैसा कि मैं आपको पूरी फिजियोलॉजी में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आइडिया देकर भी आई हूँ। तो जो आपकी adrenal medulla emergency hormone secrete करने वाली है ना, उसे भी कहीं ना कहीं स्टिमुलेट कर रहा होता है emergency hormone at the time of emergency condition. मान लीजिए अभी ऐसी इमरजेंसी आ गई कि क्लास चलते चलते मैंने आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लिया और आपका तो ध्यान था नहीं, तो हुआ क्या, आपका ध्यान एकदम से जैसे ही मैम की तरफ आया तो आपके पसीने छूटने लगे कि अब तो मुझे आंसर करना पड़ेगा। तो जो वो इमरजेंसी वाली कंडीशन है उस टाइम पर इमरजेंसी हार्मोन को सिक्रीट करवाने के लिए भी Thyroid जो आपका हार्मोन है ये स्टिमुलेट करता है Adrenal gland को, करेक्ट। इतने जो आपके फंक्शंस हैं Thyroid हार्मोन के, आपको ऐसे ही लिस्ट आउट करके लिखने हैं, चाहे आप अपनी NCERT के साइड में लिखें, चाहे आप अपने नोट्स में लिखें। इतनी बात क्लियर है बेटा। अब देखिए, अब मैंने आपको ये बताया था ना कि जो इतने सारे तो ये फंक्शंस हो गए, ठीक है। अब मैंने आपको ये बात बताई थी कि ये Thyroid हार्मोन, ये Thyroid हार्मोन कि अब ये जो नॉर्मल फंक्शन अगर नॉर्मल प्रोड्यूस हो रहा है Thyroid हार्मोन तो, तो ठीक है, कम या ज़्यादा प्रोड्यूस हुआ तो ये सारे फंक्शंस जो हैं हमारे कहीं ना कहीं बॉडी में कुछ गलत हो जाएगा, हमारी बॉडी में ये सारे फंक्शन नॉर्मल नहीं हो पाएंगे। और ये Thyroid हार्मोन कम या ज़्यादा होगा क्यों, रीज़न क्या हो सकता है इसका?
Thyroid hormone कम प्रोड्यूस होगा, हो सकता है कि आयोडीन की डेफिशिएंसी हो या फिर एक्सेस हो तो हाइपरथायराइडिज्म हो जाए। तो बेसिकली अगर डाइट में आयोडीन की डेफिशिएंसी या फिर एक्सेस आप ले रहे हैं, ठीक है, आयोडीन हमें चाहिए था ना हमारे ट्राईआयोडोथायरोनिन एंड टेट्राआयोडोथायरोनिन को बनाने के लिए, तो इसी आयोडीन की, अगर इसी आयोडीन की बेटा आपको डेफिशिएंसी हो जाए, डेफिशिएंसी हो जाए या फिर एक्सेस हो जाए तो फिर आपके डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। डेफिशिएंसी में Thyroid हार्मोन कम बनेगा, मतलब हाइपोथायराइडिज्म होगा, हाइपोथायराइडिज्म होगा बेटा। वहीं अगर एक्सेस हो गई तो हाइपरथायराइडिज्म होगा, तो हाइपरथायराइडिज्म होगा, करेक्ट। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं अगर हाइपोथायराइडिज्म हुआ तो हमारी बॉडी में क्या-क्या चीज़ें या क्या-क्या डिजीजेस हमें हो सकती हैं। ठीक, हाइपोथायराइडिज्म से सबसे पहली बात कि अगर आपकी डाइट में आयोडीन बहुत ज़्यादा कम है, जो कि पहले के टाइम में होता था, अब तो आयोडाइज्ड सॉल्ट हम लोग खाते हैं, पहले के टाइम में नॉर्मल सॉल्ट जो है, अ, लोग कंज्यूम करते थे, तो उस टाइम पर गॉइटर जैसी प्रॉब्लम बहुत होती थी। गॉइटर मतलब आपका जो Thyroid ग्लैंड है ये एनलार्ज हो जाता था, बड़ा हो जाता था, जिससे कि आपके गला बहुत सूजा हुआ दिखाई देता था, जिस कंडीशन को हम लोग गॉइटर कहते हैं। सेम आपके इधर लिखा हुआ है, देख लीजिए एक बार, enlargement of thyroid gland commonly called as goitre. ठीक, इतनी बात क्लियर है, first point, first disease. Second आ जाती है बेटा, अब यही Thyroid हार्मोन की डेफिशिएंसी एक फीमेल को हो गई at the time of pregnancy. अब बेटा प्रेगनेंसी का जो पीरियड है वो बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल है। रीज़न कि एक मदर की बॉडी के अंदर एक बेबी ग्रो कर रहा है। अब जब एक बेबी ग्रो कर रहा है तो जो नरिशमेंट मदर लेगी डेफिनेटली वही नरिशमेंट बेबी को भी मिलेगा। अब उस टाइम में मदर को अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है अपने न्यूट्रिएंट्स पर, अपने क्वालिटी ऑफ फूड पर, कि जो ग्रोइंग बेबी है उसे किसी चीज़ की डेफिशिएंसी ना हो। बट अगर ऐसे टाइम में मदर को सफिशिएंट अमाउंट में आयोडीन नहीं मिला, आयोडीन की डेफिशिएंसी हो गई बेटा, तो होता क्या है, जो ग्रोइंग बेबी है उस पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट आते हैं, क्योंकि जो इनके फंक्शंस हैं ना Thyroid हार्मोन के, वही ज़्यादा, अ, नॉर्मलाइज नहीं हो पाते हैं एंड इफेक्ट आता है। सबसे पहली बात तो मैंने आपको ये बताया था Thyroid हार्मोन का फंक्शन, थर्ड या फोर्थ पॉइंट में हमने पढ़ा था कि टिश्यू डिफ्रेंसिएशन है, समझ पा रहे हैं? तो बेबी की नॉर्मल ग्रोथ नहीं हो पाती। तो अगर बेबी की नॉर्मल ग्रोथ नहीं हो पाई, मतलब स्टंटेड ग्रोथ हुई, तो इस कंडीशन को हम लोग क्रेटिनिज्म कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात, अगेन टिश्यू डिफ्रेंसिएशन फंक्शन है तो ब्रेन डेवलपमेंट ठीक से नहीं हो पाएगा, मेंटल रिटार्डेशन होगा। अगर ब्रेन डेवलप नहीं हो पाया प्रॉपरली तो आईक्यू लो होगा इस बच्चे का, लो आईक्यू हो गया। और मैंने आपको बताया था Thyroid हार्मोन का थोड़ा बहुत फंक्शन स्किन पिगमेंटेशन में भी है, तो उसकी जो स्किन है वो भी एबनॉर्मल हो जाएगी बेटा। और दूसरी बात, ऐसा भी हो सकता है कि वो बच्चा गूंगा या बहरा हो, तो डीफ म्यूटिज्म भी इस बच्चे में हो सकती है एंड एटसेट्रा।
Correct, these are the points of your NCERT. तो 1 2 3 4 5, 5 आपको याद रखने हैं, इनमें से कोई भी पॉइंट आएगा तो आप उधर मार्क करेंगे एंड एटसेट्रा, करेक्ट। तो टिश्यू डिफ्रेंसिएशन से सारे आपके पॉइंट्स आ जाते हैं एंड पिगमेंटेशन से भी आपका एबनॉर्मल स्किन का पॉइंट आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये बेटा अगर एक मदर है और ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी उसे आयोडीन की डेफिशिएंसी हुई है तो उसके बच्चे में इतनी प्रॉब्लम हो जाएँगी। एंड अगर आपको याद हो तो जहां हमने पिट्यूटरी हार्मोन में जो हमारा ग्रोथ हार्मोन था उसकी डेफिशिएंसी होती थी तो स्टंटेड ग्रोथ होती थी, उसे हम लोग पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म कहते थे। लेकिन यहाँ पर अगर स्टंटेड ग्रोथ हुई है due to the deficiency of iodine और द Thyroid हार्मोन, तो इस कंडीशन को हम लोग क्रेटिनिज्म कहते हैं बेटा, ठीक है। दोनों में डिफरेंस है, करेक्ट। तीसरा, अगर एक नॉर्मल एडल्ट फीमेल है, ठीक है, और उसे आयोडीन की डेफिशिएंसी हो गई, अब उसकी डाइट में आयोडीन की मात्रा कम है, तो ऐसी, अ, जो विमेंस हैं उनकी मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो सकती है। हाइपोथायराइडिज्म से और भी सारी चीज़ें आएंगी, जैसे वेट गेन होना स्टार्ट हो जाएगा, डिपोजिशन ऑफ फैट होना स्टार्ट हो जाएगा, बट स्पेशली अगर फीमेल्स में देखा जाए, मेल्स एंड फीमेल्स को अलग-अलग करके सिर्फ फीमेल्स में देखा जाए तो उसमें irregular, irregularity of menstrual cycle is the major symptom, ठीक है। तो आपने नोटिस भी किया होगा, अगर, अगर ऐसा कभी होता है कि किसी फीमेल की मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो गई है और वो जाती है एक डॉक्टर के पास, गायनेक के पास, तो फिर वो मोस्टली Thyroid का टेस्ट करवाते हैं। वो ये जानना चाहते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि इसका, अ, अ, जो Thyroid हार्मोन है वो कम हो गया हो, जिसकी वजह से मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो गई हो, ठीक है। तो कहते हैं ना हार्मोनल इम्बैलेंसिंग है, वो यही हार्मोनल इम्बैलेंसिंग होती है, करेक्ट, ठीक है। दूसरा आ जाता है आपका, अब नॉर्मल, अगर एक नॉर्मल एडल्ट ह्यूमन बीइंग है, चाहे वो मेल हो या फीमेल, उसकी बॉडी में हाइपोथायराइडिज्म से क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो इसमें क्या होगा, जो हाइपोथायराइडिज्म है तो क्या होगा, मेटाबॉलिक रेट स्लो डाउन हो जाएगी, जिसकी वजह से फैट का डिपोजिशन होना, होना स्टार्ट हो जाएगा बॉडी में, और फे-, फैट का डिपोजिशन होगा तो वेट गेन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो in adult swelling of face and hands due to deposition of fat, और इसी को हम लोग मिक्सोडेमा या फिर गर्ल्स डिजीज भी कहते हैं बेटा, ठीक है। इसी को हम लोग मिक्सोडेमा या फिर गर्ल्स डिजीज भी कहते हैं। तो अगेन एक बार से रिवाइज कर लीजिए सारे पॉइंट्स। हाइपोथायराइडिज्म से क्या-क्या चीज़ें हो सकती है। First point is enlargement of thyroid gland, commonly called as goitre, ठीक। दूसरा पॉइंट, प्रेगनेंसी के टाइम हो गया तो जो ग्रोइंग बेबी है उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी, उसका डेवलपमेंट एंड मैच्योरेशन बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा, जैसे कि उसमें स्टंटेड ग्रोथ हो जाएगी, जिसे हम लोग क्रेटिनिज्म कहते हैं। दूसरा मेंटल रिटार्डेशन हो सकता है, लो आईक्यू हो सकता है, एबनॉर्मल स्किन हो सकती है एंड डीफ म्यूटिज्म यानी कि गूंगा बहरा हो सकता है वो। तीसरा, अगर एडल्ट विमेन में हुआ है तो उसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो सकती है, और नॉर्मल एडल्ट्स में, चाहे वो ह्यूमन हो, चा-, अ, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, नॉर्मल एडल्ट ह्यूमन बीइंग में अगर होता है तो उसमें डिपोजिशन ऑफ फैट होना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से फेस एंड हैंड्स की स्वेलिंग मेजरली दिखाई देती है, जिसको हम लोग मिक्सोडेमा या फिर गर्ल्स डिजीज भी कहते हैं बेटा।
ठीक है, इतना हो गया आपकी Thyroid ग्लैंड जो कम हार्मोन प्रोड्यूस करेगी, हाइपोथायराइडिज्म से क्या-क्या हो सकता है। अब आता है हाइपरथायराइडिज्म। ठीक, हाइपरथायराइडिज्म में बेटा जैसे कि हाइपो में हुआ था गॉइटर, इधर होगा एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर। अगर हाइपोसेक्रीशन की वजह से या आयोडीन की डेफिशिएंसी की वजह से अगर एनलार्जमेंट ऑफ Thyroid ग्लैंड हुआ है तो उसे हम लोग गॉइटर कहते हैं। वहीं अगर हाइपर थायराइडिज्म की वजह से एनलार्जमेंट ऑफ Thyroid ग्लैंड हुआ है तो इसको हम लोग एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर कहते हैं बेटा। ठीक है, अब इसके अलावा इसमें होगा क्या, एनलार्जमेंट ऑफ Thyroid ग्लैंड तो होगा ही, इसमें और चीज़ें क्या हो सकती है बेटा। देखिए जो आपका, देखिए जब आपकी बी एम आर इंक्रीज हो जाएगी, obviously basal metabolic rate increase हो जाएगी तो वेट लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, वेट लॉस हो रहा है और आप एकदम सूख के कांटा हो गए हैं तो आपकी आंखें ऐसी लगेंगी कि निकल आई हैं, बिल्कुल आंखें निकली आ रही हैं, कहते हैं ना आंखें निकली आ रही हैं, आंखें बाहर को आ गई हैं, उसे हम लोग कहते हैं प्रोट्रूजन ऑफ आई बॉल। ठीक है, ये चीज़ हो जाएगी। और ये बेटा इस रीज़न से भी हो सकता है कि Thyroid ग्लैंड का कैंसर हो गया। कैंसर में आपको थोड़ी बहुत प्रॉपर्टी अगर पता हो तो क्लास टेंथ में भी ये बात बताई, बताई गई होती है, नाइन टेंथ में भी, कि कैंसर इज द सिचुएशन जहाँ पर एबनॉर्मल सेल डिवीजन हो रहा होता है, कॉन्टीन्यूसली सेल्स डिवाइड करना स्टार्ट कर देती हैं, तो वहाँ पर एनलार्जमेंट हो जाता है। तो Thyroid ग्लैंड में जैसे कैंसर हुआ तो सेल्स का डिवीजन बहुत फास्ट रेट पर हो रहा है, एनलार्जमेंट हो गया। ठीक है, अब बहुत सारा सेल्स हैं, बहुत सारे फॉलिकुलर सेल्स हैं, तो वो बहुत सारा हार्मोन भी प्रोड्यूस कर रही हैं, तो हाइपरथायराइडिज्म हो गया। ठीक है, और इसकी वजह से आपके Thyroid ग्लैंड में Thyroid नॉड्यूल्स डेवलप हो जाते हैं, increase rate of synthesis and secretion of hormone adversely affect the body function. ये NCERT की लाइन है, इसको मैं सिंप्लीफाई कर देती हूँ यहाँ पर कि जो आपका Thyroid ग्लैंड है उसमें नॉड्यूल्स डेवलप हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपके जो Thyroid हार्मोन है उनका रेट एंड सिंथेसिस रेट जो है आपका सिंथेसिस एंड सिक्रीशन का बढ़ जाता है, जिस कंडीशन को हम लोग हाइपरथायराइडिज्म कहते हैं। और हाइपरथायराइडिज्म से जो भी प्रॉब्लम हो सकती है वो सारी हो जाएगी, बॉडी फंक्शंस को एडवर्सली अफेक्ट करेगा। क्या क्या हो सकता है एक बार लिस्ट आउट कर लीजिए। जैसे कि आपका बी एम आर बढ़ जाएगा, आप पतले होने लगेंगे, मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो जाएगी। इसके अलावा जितने भी हमने फंक्शंस पढ़े, जैसे कि टिश्यू डिफ्रेंसिएशन मेन फंक्शन है आपका, वहाँ पर आपको प्रॉब्लम आने लगेगी। तो कई सारे फंक्शन आएंगे। मेजरली जो दिखाई देता है वो वेट लॉस, क्योंकि बी एम आर बढ़ी हुई है, एंड फीमेल्स में जो मेजर फंक्शन दिखाई देता है it is irregular menstrual cycle. ठीक है बेटा, इतनी बात मुझे लगता है कि आप लोग को क्लियर है। नॉन स्टॉप मेरे बोलने के बाद में NCERT की बात, बातें आपको सिंप्लीफाइड तरीके से समझ में आ गई हैं। इसी तरीके से नोट्स बना लीजिएगा बेटा। NCERT में वन बाय वन लाइन लिखी हुई है, स्टेटमेंट लिखे हुए हैं। मैंने भी आपको NCERT के स्टेटमेंट ही पढ़ाए हैं, अपनी तरफ से मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है, बट सिंप्लीफाइड करना ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। <coughs> कहते हैं ना क्वेश्चन तो NCERT से ही आएगा, तो क्वेश्चन आएगा लेकिन उसे हमें अटेम्प्ट कैसे करना है वो बात आपको पता होनी चाहिए। तो ये सारे नोट्स आप इसी फॉर्मेट में बनाएंगे जिस तरीके से मैं आपको यहाँ बता रही हूँ।
अगेन एक स्लाइड पर यहाँ पर दो चीज़ें लिखी हुई हैं, आप एक पेज पर ऑब्वियसली नहीं लिखेंगे, आप इन्हें अपने अपने नोटबुक में, अपने नोट्स में, जैसे भी आप नोट्स बनाते हैं वहाँ पर एक एक चीज़ को अच्छे से मेंशन करते हुए चलेंगे। आप चाहें तो एक ही पेज पर आपके डिसऑर्डर्स भी आ सकते हैं जिससे कि आप इजीली उन्हें याद कर पाएंगे, फंक्शंस भी आ सकते हैं जिससे कि आप उन्हें ईजिली समझ पाएंगे। It all depends on you, but आपको नोट्स ऐसे ही बनाने हैं, समझ रहे हैं। यही आप NCERT अपनी साइड में रखिए, वहाँ पर कंटिन्यूसली स्टेटमेंट्स लिखे हुए हैं। भाई मैंने आपको यहाँ पर पॉइंटर्स के फॉर्म में लिखवा दिए, बात तो एक ही है बट समझने में ईजी है, करेक्ट। अब इतनी बातें सभी को क्लियर है, या अगर यहाँ पर कोई डाउट है तो मुझे चैट्स में बता सकते हैं, मैं वहाँ पे आपके डाउट्स बता दूंगी कि अगर आपको कोई भी डाउट आ रहा है तो वहाँ से क्लियर हो जाएगा। बटरफ्लाई शेप NCERT में लिखा हुआ नहीं है, लेकिन ये आपके क्वेश्चंस में आया हुआ है तो आपको दिख जाएगा, और देखने में भी भाई बटरफ्लाई जैसी है तो ये बात आपको अगर पता चल जाती है तो इसमें बुराई क्या है, हम्म, ये चीज़ है। अब आ जाती है हमारी Parathyroid ग्लैंड। ये जो हमारी Thyroid थी इसी के डोर्सल साइड पर लोकेटेड है आपकी चार Parathyroid ग्लैंड, छोटी छोटी सी फोर Parathyroid ग्लैंड लोकेटेड है बेटा, जो कि आपके एक लोब पर दो और दूसरी लोब पर दो है। दिख रहा है यहाँ पर बनी हुई है, ये ये दो हो गई, ये ये दो हो गई, तो टोटल में फोर Parathyroid ग्लैंड है जो कि एक एक पेयर आपके दोनों वेंट्रिक दोनों लोब्स में प्रेजेंट है। और ऑब्वियसली वेंट्रल साइड पर आपका क्या था, Thyroid, एंड Thyroid के या फिर आप ट्रेकिया के भी डोर्सल साइड पर क्या है, Parathyroid. ठीक है, ये डोर्सल साइड, ये मतलब कहते हैं ना NCERT के जो डायग्राम में भी कुछ चीज़ लिखी है तो वो इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका क्वेश्चन आ सकता है कि डोर्सल है या वेंट्रल, करेक्ट। तो ये हो गई आपकी इतनी सी बात। अब आ जाते हैं हम लोग इसके मेन टेक्स्ट पर। Back side of the thyroid gland के प्रेजेंट है and one pair in the two lobes, आपके one pair in the each two lobes present है। NCERT की लाइन है वो आप मैं आपको आगे दिखा दूंगी, वहीं से आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरी बात, Parathyroid ग्लैंड है तो बेटा ये सेक्रेट करती है Parathyroid हार्मोन, अपने ही नाम का हार्मोन Parathyroid हार्मोन, इसके अलावा कोई और हार्मोन नहीं है, Parathyroid हार्मोन, जिसे हम लोग इतना बड़ा ना लिखकर प्यार से आगे से लिखेंगे पीटीएच, करेक्ट, जिसे हम लोग आगे से लिखेंगे पीटीएच। नेचर की बात की जाए बेटा तो ये बेसिकली पेप्टाइड हार्मोन है, पेप्टाइड हार्मोन है, पेप्टाइड का बना हुआ है, ठीक है। ये पॉइंट आप लिख लीजिएगा। नेचर हम लोग बाद में आगे जाकर एक लिस्ट आउट भी करेंगे, बट ये यहाँ पर आप लिख लीजिएगा, it is a peptide hormone, ठीक है। अब जैसे कि हमारा टीसीटी था ना, वो हमारे ब्लड कैल्शियम लेवल को रेगुलेट करता था, ये भी हमारे ब्लड कैल्शियम लेवल से रेगुलेट होता है।
ये हमारे ब्लड कैल्शियम लेवल से रेगुलेट होता है। जो इसका सिंथेसिस या सेक्रीशन है वो रेगुलेट होता है हमारे ब्लड में कितना कैल्शियम सर्कुलेट हो रहा है उसके बिहाफ पर, ठीक है। तो हमारे ब्लड में अगर कैल्शियम आयन, अगर हमारे ब्लड में कैल्शियम आयन बहुत ज़्यादा है या कम है, अगर ये बहुत कम है, ठीक है, अगर हमारे ब्लड में कैल्शियम आयन क्या है लो, तो आपकी parathyroid gland PTH hormone secrete कर देगी और ये पूरी मेहनत से जुट जाएगा आपके ब्लड के कैल्शियम आयन को बढ़ाने में। समझ रहे हैं, आपके ब्लड के कैल्शियम लेवल को बढ़ाने में पूरी तरह से जुट जाएगा। ये बात ध्यान रखिएगा कि आपका सर्कुलेटिंग ये ब्लड है बेटा, ठीक है, ये ब्लड वेसल बनाई है मैंने <laughs> यहाँ पर लिख लीजिएगा, ये ब्लड है आपका, ठीक है। आपके ब्लड में अगर कैल्शियम आयन लो हो गए हैं, ठीक है, तो फिर पीटीएच रिलीज हो जाएगा एंड पूरी मेहनत लगा देगा आपके ब्लड में कैल्शियम लेवल को बढ़ाने के लिए। अब ब्लड में कैल्शियम आएगा कहाँ से? सबसे पहले तो ये जाएगा बोन के पास कि भाई आपके पास में इतना कैल्शियम है, कम से कम कुछ तो दे दो और ब्लड में, अ, हमें दे दो। तो बोन का क्या करेगा ये, सबसे पहला, सबसे पहले काम ये क्या करेगा, बोन रिजॉर्प्शन बढ़ाएगा। Resorption, I said resorption, not reabsorption, resorption, bone resorption. इस मा-, इस वर्ड पर बहुत फोकस करिएगा बेटा, रिजॉर्प्शन है ये, बोन रिजॉर्प्शन मतलब कि डीमिनरलाइजेशन, ठीक है। ये बोन से कैल्शियम लेगा और ब्लड में इसे सेक्रीट आउट करवाएगा, ठीक है। ब्लड में कैल्शियम लेवल बढ़ाने का एक ही अटेम्प्ट हो गया। दूसरा अटेम्प्ट, दूसरा अटेम्प्ट ये क्या करेगा, आपका जो रीनल ट्यूब्यूल्स है उनके पास जाएगा, रीनल ट्यूब्यूल्स के पास में जाएगा और वहां से रीएब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम आयन बढ़वाएगा। Reabsorption of, uh, of calcium ions from renal tubules. Renal tubule से कहेगा भाई, अम, जो हमारा यूरिन प्रोड्यूस हो रहा है उसमें कैल्शियम आयन वेस्ट नहीं जाना चाहिए, वो ब्लड में वापस करो, रीएब्जॉर्ब करवाएगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट, ब्लड में यहाँ से भी एक कैल्शियम आयन यहाँ से भी मिल गया हमें। तीसरा ये अटेम्प्ट पता है क्या करेगा, यहाँ लिख लेते हैं। तीसरा अटेम्प्ट ये करेगा, जो आपने डाइजेस्टेड फूड है ना उसमें कैल्शियम आयन को वेस्ट नहीं जाने का, उसमें से सारा कैल्शियम आयन रीएब्जॉर्ब करवा लेगा या एब्जॉर्ब करवा लेगा। Increased calcium absorption, absorption from digested food, digested food. आपका जो कैल्शियम आयन है आपके डाइजेस्टेड फूड में से एब्जॉर्प्शन उसका बढ़ा देगा। तो तीनों ये अटेम्प्ट करेगा जिससे कि ब्लड में कैल्शियम लेवल की कमी ना हो, ब्लड में कैल्शियम लेवल राइज कर जाए। ठीक है, क्या करेगा, सबसे पहले बोन के पास में जाएगा और बोलेगा भाई अपने अपना कैल्शियम हमें थोड़ा सा दे दो, हमारे ब्लड में कैल्शियम की रिक्वायरमेंट है। बोन दे देगी, डीमिनरलाइज हो जाएगी, मतलब रिजॉर्प्शन। ठीक है, दूसरी बात, ये रीनल ट्यूब्यूल्स के पास जाएगा और बोलेगा यूरिन में कैल्शियम आयन वेस्ट नहीं जाना चाहिए, ब्लड में दे दो, तो रीएब्जॉर्प्शन फ्रॉम रीनल ट्यूब्यूल्स। तीसरा, डाइजेस्टेड फूड में कैल्शियम आयन वेस्ट नहीं जाना चाहिए, फीसिस में नहीं जाना चाहिए, सब कुछ एब्जॉर्ब करवा लो, तो increases absorption of calcium ion from digested food. तो रिजॉर्प्शन, रीएब्जॉर्प्शन एंड एब्जॉर्प्शन, तीनों बातें आपको पता होनी चाहिए, करेक्ट। तो ये क्या करेगा, अल्टीमेटली हमारे ब्लड के लो कैल्शियम लेवल को वापस से बढ़ा देगा और हमारे ब्लड में कैल्शियम लेवल बढ़ा देगा, मतलब कि हाइपर कैल्शियमिक हार्मोन है ये। क्लियर? मतलब कि ये कैसा हार्मोन है बेटा, हाइपर कैल्शियमिक। तो मैं ये लिख सकती हूँ, ये हाइपर कैल्शियमिक हार्मोन है, हाइपर कैल्शियमिक हार्मोन। क्लियर है इतनी बात, समझ पा रहे हैं? It is the hyper calcemic hormone. बस इतनी सी बात है आपकी Parathyroid ग्लैंड की। ये देख लीजिए, in humans four parathyroid gland are present on the back side of the thyroid gland, one pair in each two lobes of the thyroid. वही बात है, one pair in each two lobes, एक ये लोब, एक ये लोब, इधर दो, इधर दो, ठीक। Parathyroid gland secrete a peptide hormone called parathyroid hormone, जिसे हम लोग पीटीएच भी कहते हैं, और ये सेक्रीट, ये जो सेक्रीशन ऑफ पीटीएच है is regulated by circulating calcium levels, calcium levels of, circulating level of calcium ions. आपके ब्लड में कैल्शियम आयन कितना सर्कुलेट हो रहा है उसके बिहाफ पर पीटीएच सेक्रीट होता है। ठीक है, फंक्शंस कैसे करेगा ये पीटीएच? जैसे ही आएगा कैल्शियम लेवल ब्लड में बढ़ाने के लिए सबसे पहले एक्ट करेगा बोन पर और स्टिमुलेट करेगा bone resorption, stimulate reabsorption of calcium by renal tubule. तीसरा, increase calcium absorption from digested food. ये तीनों पॉइंट आपको याद होने चाहिए बेटा बहुत अच्छे से। ये बहुत ही कहते हैं ना फाइव स्टार आपके पॉइंट्स हैं, फाइव स्टार पॉइंट्स हैं, इन्हें अच्छे से याद रखिएगा, करेक्ट। दूसरी दस, क्योंकि ये कैल्शियम, अ, अ, लेवल हमारे ब्लड के अंदर बढ़ा रहा है तो इसे हम लोग हाइपर कैल्शियमिक हार्मोन कह सकते हैं, ठीक, क्योंकि ये ब्लड कैल्शियम लेवल बढ़ा रहा है। एंड अब आपको ये बात याद होगी, जहां पर हमने टीसीटी हार्मोन पढ़ा था वो तो कम कर रहा था ब्लड के कैल्शियम को, इसका मतलब क्या ऐसा है टीसीटी और पीटीएच मिला करके हमारे ब्लड कैल्शियम लेवल को रेगुलेट कर रहे हैं? Obviously TCT along with TCT it plays a significant role in calcium balance in the body. अगर बोन में कैल्शियम लेवल कम है तो ब्लड में से एब्जॉर्ब करवा देगा आपका टीसीटी, अगर ब्लड में कम है तो बोन में से रिजॉर्ब करवा देगा आपका पीटीएच। समझ रहे हैं? तो आपके ब्लड के कैल्शियम लेवल को रेगुलेट करने के लिए टीसीटी एंड पीटीएच दोनों मिलकर करते हैं। इसके अलावा विटामिन डी भी इसमें हेल्पफुल है।
ठीक है, इसके अलावा इसमें विटामिन डी भी हेल्पफुल है। Vitamin D, TCT and PTH play role in calcium balance in the body and it is the question of your NCERT exemplar. मैं कहती हूँ ना, एग्जाम्पलर भी आपको सॉल्व करना है और ये आपका पीवाईक्यू भी रह चुका है, तो समझ रहे हैं कैसे यहाँ से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। तो NCERT एग्जाम्पलर भी आपको सॉल्व करना है। ठीक, अब बेटा देखिए, अगर ये Parathyroid हार्मोन हमारा कम सेक्रीट होने लगा तो हमारे ब्लड में कैल्शियम बहुत कम हो जाएगा, और अगर हमारे, अ, अ, जो ब्लड है या हमारी जो बॉडी है अगर कैल्शियम कम हो गया उसमें, तो फिर रीज़न क्या है? देखिए, सिर्फ ब्लड का ही नहीं, आप बॉडी का भी तो देखिए कि हमारे रीनल ट्यूब्यूल से रीएब्जॉर्ब करवाता था, डाइजेस्टेड फूड से एब्जॉर्ब करवाता था, तो हमारी बॉडी में कैल्शियम आयन की कमी हो गई। और बॉडी में अगर कैल्शियम की कमी है तो बेटा जो आपके स्केलेटल मसल्स हैं ना, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगे बट रिलैक्स नहीं हो पाएंगे। कहते हैं ना ऐठन सी हो रही है, अ-, अकड़ जाते हैं। इस कंडीशन को हम लोग टिटैनी कहते हैं बेटा, और हम लोग इसे ये भी कह सकते हैं it is hypocalcaemic tetany. जहाँ हमने टिटैनी पढ़ी थी स्केलेटल सिस्टम में, वही लो कैल्शियम आयन है अगर आपकी बॉडी में तो फिर टिटैनी हो सकती है आपको। ठीक है, एंड लो कैल्शियम आयन कैसे होंगे? अगर आपको हाइपोकैल्सीमिया हुआ, hypocalcaemia due to hyposecretion of या लेस सेक्रीशन ऑफ पीटीएच। ठीक है, समझ रहे हैं? तो कहाँ से एक चैप्टर की दूसरे चैप्टर से चीज़ें लिंक्ड हैं, तभी तो इस चैप्टर का नाम है integration, करेक्ट। दूसरी चीज़ आपका calcitonin and parathormone have antagonistic effect, obviously ये तो अंडरस्टैंडिंग वाला पॉइंट है। जहां हमारा टीसीटी हमारे ब्लड में, ब्लड के कैल्शियम लेवल को डिक्रीज कर रहा था, वहीं पीटीएच ब्लड के कैल्शियम लेवल को इंक्रीज कर रहा है, तो एंटागोनिस्टिक हुआ ना, वही एक पॉइंट करेक्ट है बेटा। इतना समझ में आ गया आपको क्लियरली। Parathyroid ग्लैंड बेटा बड़ी छोटी सी है, बड़ा ही प्यारा सा फंक्शन है, बड़े ही इजी टू लर्निंग वाले पॉइंट्स हैं इसके। इतनी बातें सभी को क्लियर है। अब देखिए नेक्स्ट से हम लोग आ जाएंगे थोड़ा सा नीचे, है ना, नेक्स्ट से हम लोग आ जाएंगे अब थोड़ा सा नीचे, और यहाँ पर आपकी प्रेजेंट है दोनों लंग्स के बीच में एक प्यारी सी ग्लैंड जिसका नाम है Thymus. ठीक है, Thymus ग्लैंड प्रेजेंट है। और लोकेशन अगर आप इसकी बड़े ध्यान से देखें ना, तो जो आपका स्टर्नम है ना बेटा, जो आपका स्टर्नम है, स्टर्नम के पीछे लोकेटेड है, जबकि वहाँ पर अगर हार्ट है तो अयोटा के आगे लोकेटेड है। मतलब कि ये देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, अ, ये आपका स्टर्नम है, हार्ट से निकली हुई अयोटा इस शेप की है, स्टर्नम और एयोटा के बीच में लोकेटेड है कहीं यहाँ पर, समझ पा रहे हैं? देख लीजिए एक बार इधर से, it is your sternum, ठीक है, इसके पीछे से जा रही थी अयोटा, ठीक, और इन दोनों के बीच में कहीं लोकेटेड है, ठीक है, इन दोनों के बीच में, मतलब behind the sternum and ventral side of aorta, इन दोनों के बीच में सैंडविच बना हुआ है बेचारी का, ठीक है। और ऑब्वियसली स्टर्नम दोनों लंग्स के बीच में आता है तो बिटवीन the lungs है, ठीक।
इस तरीके से ये देख लीजिए, ये पीछे है इसके, स्टर्नम आगे है, ठीक है, स्टर्नम इसके आगे होगा। It is your thymus gland. अगर आप करेक्टली लोकेशन जाना चाहें तो यहाँ आपकी Thymus ग्लैंड लोकेटेड है, ठीक। ये बेटा जो हार्मोन सेक्रीट करती है वो भी पेप्टाइड नेचर के हैं एंड थाइमोसिन्स कहते हैं इन हार्मोन्स को हम लोग, समझ पा रहे हैं। थायरॉक्सिन क्या था, टी फोर, Thyroid हार्मोन क्या था, T three T four collectively, and thymosins क्या है जो Thymus ग्लैंड से सिक्रीट हो रहे हैं, एंड Parathyroid पीटीएच सेक्रीट करता था। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको, करेक्ट। अब ये थाइमोसिन्स जो है बेटा, ये बेसिकली इनका बहुत ज़्यादा रोल होता है आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में, ठीक है। तो होता क्या है, थाइमोसिन्स जैसे रिलीज होते हैं तो सबसे पहले तो आपके टी लिम्फोसाइट्स का डेवलपमेंट करवाते हैं, major role in development of T lymphocytes. और ये टी लिम्फोसाइट्स जैसे ही डेवलप होती है, मैंने आपको बताया था ना इम्यून रिस्पॉन्स आता है इससे कहीं ना कहीं, और भी डिटेल में आप लोग हेल्थ एंड डिजीज़ में पढ़ेंगे। वहाँ पर जो आपकी टी लिम्फोसाइट्स हैं बेटा, ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाती हैं, ठीक है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाती हैं। वहीं दूसरी जगह ये thymosins production of antibiotics, antibodies को भी प्रमोट करते हैं, आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करवाने को प्रमोट करते हैं। तो उस एंटीबॉडी का प्रोडक्शन आपकी ह्यूमोरल इम्यूनिटी से है। तो ये आपको दो टाइप की इम्यूनिटी प्रोवाइड करवा पाते हैं। It plays a major role in development of T lymphocyte, जिससे कि आपको सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी मिलेगी। वहीं एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन बढ़ेगा तो आपको ह्यूमोरल इम्यूनिटी मिलेगी, ठीक है। तो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, जितने ज़्यादा थाइमोसिन्स उतनी ज़्यादा आपकी स्ट्रांग इम्यूनिटी। अच्छा, एक बात आपने ये नोटिस की होगी कि जो ओल्ड एज पीपल होते हैं उनकी इम्यूनिटी थोड़ी सी वीक हो जाती है, उन्हें बहुत जल्दी सर्दी जुकाम हो जाता है, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाती है। तो बूढ़े लोगों का बहुत ध्यान रखना पड़ता है, जैसे एक छोटे बच्चे का रखा जाता है। और यंग एज में तो हम कहीं भी घूम रहे हैं, सर्दी में घूम रहे हैं, बारिश में घूम रहे हैं, हमें कुछ नहीं होता। जबकि बहुत छोटे बच्चे को या फिर बहुत एज्ड लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करने के लिए दिख-, दिखाई देती है कि उन्हें बहुत ज़्यादा जल्दी सर्दी जुकाम, बहुत ज़्यादा जल्दी, अ, तबीयत ख़राब हो जाती है उनकी। रीज़न कि उनकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है। और इम्यूनिटी वीक होने का ओल्ड एज में रीज़न ये है कि जो आपकी Thymus ग्लैंड है ना बेटा, ये रिड्यूस्ड हो जाती है ड्यूरिंग द एज, डीजनरेट हो जाती है इन ओल्ड इंडिविजुअल, जिससे कि आपका डिक्रीज हो जाता है production of thymosin. Thymus gland जैसे रिड्यूस हुई, थाइमोसिन कम प्रोड्यूस होंगे। अब ये थाइमोसिन कम प्रोड्यूस हुए हैं तो आपकी इम्यूनिटी ऑब्वियसली वीक हो जाएगी। As a result the immune responses of old persons become weak. इसीलिए बेचारे जो, अ, हमारे घर में अगर कोई बूढ़े लोग हैं तो उनकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है, उन्हें जल्दी से तबीयत ख़राब हो जाती है। वो कहते हैं मैं ये नहीं खाता, मैं वो नहीं खाता, मेरी तबीयत ख़राब हो जाएगी। उनकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है बेटा, ठीक है। तो वो कोई भी नखरे नहीं करते हैं, एग्जैक्टली उनकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है due to degeneration of thymus gland. Obviously आपकी भी रिड्यूस होने जा रही है, ठीक है।
इतनी बात क्लियर है? Thymus में बस इतना ही है। लास्ट आ जाती है आपकी एड्रीनल। एक बार फिर से देख लीजिए, हम लोग hypothalamus, pineal gland, pituitary gland पढ़कर आ गए, फिर हमने यहाँ बढ़े, हमने Thyroid और Parathyroid पढ़ ली, यहाँ हमने क्या पढ़ लिया, हमारा Thymus ग्लैंड। अब हम लोग नीचे आएंगे, हमारी जो दो किडनीज हैं, इन दोनों किडनीज के ऊपर हमने पढ़ी थी कैप लाइक, जैसे सेंटा क्लॉज की कैप होती है, ऐसी दो ग्लैंड्स जिन्हें हम लोग Adrenal ग्लैंड्स कहते थे, उनके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। तो now we are starting with the adrenal gland. Okay, adrenal gland. अच्छा बेटा, इसके पहले जो भी हम लोग ग्लैंड्स पढ़ के आए ना बेटा, जो हम लोग ब्रेन में पढ़ के आए, उनकी ओरिजिन अगर देखी जाए, एक बात मैं आपको यहाँ पॉइंट और ऐड करना चाह रही हूँ कि जो आपका, अ, जर्म लेयर्स मैंने आपको एनिमल, एनिमल किंगडम में पढ़ाई थी, तो जो जर्म लेयर्स की, अ, एक्टोडर्म थी, वहाँ से आपके ब्रेन में जितनी भी ग्लैंड्स हैं वो डेवलप हुई हैं, ब्रेन भी वहीं से डेवलप हुआ है, ठीक है। एंड जो एंडोडर्म थी उससे अभी तक हम लोग जितनी तीन ग्लैंड्स पढ़ के आए वो डेवलप हुई हैं। जो आपकी Adrenal ग्लैंड है ना, ये दोनों लेयर से, दो लेयर से बेसिकली डेवलप हुई है, जिसे हम लोग एक कुछ पार्ट है एक्टोडर्म से डेवलप हुआ है, ठीक है, और कुछ है मीजोडर्म से डेवलप हुआ है, तो इसे हम लोग एक्टोमीजोडर्मल ओरिजिन कह सकते हैं, एक्टोमीजोडर्मल ओरिजिन, ठीक है। ये बहुत बार आ चुका है क्वेश्चन, NCERT में मेंशन नहीं है, बट ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, तो इसे आप लिख लीजिए। एक्टोमीजोडर्मल इसकी ओरिजिन है। जब जो आपकी जर्म लेयर्स डेवलप हो रही थी ना, तो उसमें से हो क्या रहा था, जो आपका अंदर वाला पार्ट है, चलो मैं आपको एनाटमी के साथ में बता देती हूँ, एक्टोमीजोडर्मल ओरिजिन है, इतनी बात लिख लीजिए, इसके बाद में आगे बढ़िए। एडरीनल, एडरीनल का मतलब, एड मतलब अबव, एड मतलब अबव एंड रीनल मतलब किडनीज, रीनल मतलब किडनीज, ठीक। तो आपकी किडनी के ऊपर लोकेटेड है, जैसे कैप पहनी हुई है किडनीज ने, ठीक है। ग्लैंड्स हैं बेटा, और ऑब्वियसली हमारे पास वन पेयर ऑफ किडनी है तो one pair of adrenal gland है, ठीक है। अब इसी Adrenal ग्लैंड को अगर हम उठा के ऐसे साइड में रखते हैं, जैसे कि ये NCERT में रखा हुआ है, उठा के साइड में रख दिया है, तो इसके पास में टू टाइप ऑफ टिश्यूज है। क्या है बेटा इसके पास में? टू टाइप ऑफ टिश्यूज। और ये टू टाइप ऑफ टिश्यूज का मतलब कि अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कुछ लाइट येलो कलर का रीजन है और बीच में कुछ डार्क ऑरेंज कलर का रीजन है। ये जो सेंटर पार्ट है इसे हम लोग कहते हैं एड्रीनल मेड्यूला, जबकि आउटर लेयर को हम लोग कहते हैं एड्रीनल कॉर्टेक्स, ठीक। Outer is cortex and inner is medulla, दोनों ही अलग-अलग हार्मोन प्रोड्यूस कर रही होती हैं, ठीक। Adrenal cortex and medulla. Medulla की जो बेटा ओरिजिन है ना, जब जर्म लेयर आपकी डेवलप हो रही थी तो जो आपकी मेड्यूला है वो डेवलप हुई एक्टोडर्म से, एक्टोडर्म से। वहीं मीजोडर्म से डेवलप हुआ एड्रीनल कॉर्टेक्स, मीजोडर्म से डेवलप हुआ एड्रीनल कॉर्टेक्स और उसको रैप करके पूरी एड्रीनल ग्लैंड आपकी बन गई, ठीक है। एम से एम नहीं है, ये बात यहाँ याद रखिएगा, ठीक है। एम से एम नहीं है, एम जो मेड्यूला है वो एक्टोडर्मल ओरिजिन है, इतनी बात याद रखिएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग, टू टाइप ऑफ टिश्यू है जो कि क्या है, मेड्यूला एंड कॉर्टेक्स, ठीक है। अब कॉर्टेक्स के अलग हार्मोन्स होंगे, मेड्यूला के अलग होंगे। पहले मेड्यूला के पढ़ लेते हैं। हम्म, ये आपकी NCERT के पॉइंट्स एक बार देख लीजिए। One pair of adrenal gland at one at the anterior part of each kidney, मतलब इसे सुप्रा रीनल ग्लैंड कह सकते हैं, आपकी किडनी के ऊपर लोकेटेड है, ठीक है। Compose of two type of tissue, centrally located medulla, outside this is cortex, ठीक। अच्छा, यहाँ पर ये फैट बना हुआ है, ये भी लिख लीजिएगा, कहीं से लेबलिंग वाला क्वेश्चन आ जाए तो कुछ भी आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग कंप्लीट एड्रीनल ग्लैंड लिखा हुआ है, कॉर्टेक्स मेड्यूला वहाँ पर मेंशन नहीं है, इतनी बात याद रखिए, कॉर्टेक्स मेड्यूला अलग से मेंशन है, ठीक। अब जो मेड्यूला है बेटा, ये जो आपका मेड्यूला है, ये दो टाइप के हार्मोन प्रोड्यूस करता है, ठीक है, दो टाइप के हार्मोन प्रोड्यूस करता है, लिख लीजिए। One is called as adrenaline, adrenaline, ठीक, and another is called as noradrenaline, ठीक। एड्रीनलिन को हम लोग एपिनेफ्रिन भी कह सकते हैं बेटा, एपिनेफ्रिन भी कह सकते हैं, एंड नॉर एड्रीनलिन को हम लोग नॉर एपिनेफ्रिन भी कह सकते हैं, बात एक ही है, ठीक। एंड इनको कलेक्टिवली हम लोग कहते हैं कैटेकोलामीन्स, कलेक्टिवली हम लोग इन्हें कहते हैं कैटेकोलामीन्स। जैसे कि Thyroid में हम लोग टी थ्री टी फोर को कलेक्टिवली Thyroid हार्मोन कहते थे, same adrenaline and noradrenaline को कलेक्टिवली हम लोग कहते हैं कैटेकोलामीन्स। अब बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे कि मैम एड्रीनलिन अलग है, एपिनेफ्रिन अलग है। नहीं बेटा, दोनों बातें एक हैं। एड्रीनलिन एंड नॉर एड्रीनलिन अलग है डेफिनेटली, बट इन दोनों को कलेक्टिवली कैटेकोलामीन्स कहते हैं करेक्टली। आप ऐसा नहीं कहेंगे कैटेकोलामीन्स अलग है, एड्रीनलिन अलग है, एपिनेफ्रिन नॉर एपिनेफ्रिन अलग है, इतना कुछ नहीं करना है। इस तरीके से आप लिख लेंगे, कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। अब बेटा ये रिलीज कब होते हैं, क्या इनके फंक्शन है, वो आपको पढ़ने, जिन्हें हम लोग कैटेकोलामीन्स कहते हैं, ये इस तरीके से। अब बेटा ये जैसे ही कोई ऐसी कंडीशन आई, जैसे मैंने आपको कहा ना अभी आपको खड़ा करके कोई क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो आपके हाथ पैरों से पसीने आने लगेंगे, वो कंडीशन है इमरजेंसी की कि अब तो भैया टाइम हो जाना चाहिए, क्लास ओवर हो जानी चाहिए, समझ रहे। तो ये जो इमरजेंसी की सिचुएशन है कि अब मैं क्या करूं, जिसे हम लोग फाइट और फ्लाइट सिचुएशन भी कह सकते हैं। जैसे कि अब मान लीजिए आपके सामने आ गया डॉग, ठीक है, मान लीजिए कि आपके सामने आ गया है डॉग। अब या तो आप ऐसा कर सकते हैं, सबसे पहले तो लगेगा आपको डर, जैसे आपके सामने डॉग आया। अगर आप डॉग से डरते नहीं हैं तो बात अलग है। शेर आ गया, चलो आपके सामने, डॉग को छोड़ दो, शेर से तो सभी डरेंगे, लायन आ गया आपके सामने, ठीक है, आपके सामने आ गया लायन, ठीक। अब आपके सामने जैसे ही लायन आए तो सबसे पहले तो आपको लगेगा डर, जिसको हम लोग कहते हैं फियर, ठीक। अब डर लगा है तो किसी भी चीज़ से अगर आपको डर लगता है तो या तो आप उस चीज़ से भाग जाओ या फिर आप उस चीज़ से लड़ जाओ। अगर शेर है तो भागना समझदारी है, बट अगर वही आपका एग्ज़ाम है और आपको लग रहा है डर, तो फिर आप उससे लड़ो, फाइट करो, एग्ज़ाम को दो, समझ रहे हैं। तो जैसे ही फियर हुआ तो या तो आप फाइट कर सकते हैं बेटा, या फिर आप फ्लाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो फाइट करना है या फ्लाइट, ये आपकी चॉइस है, but at the condition of fear emergency situation आ जाती है। फाइट और फ्लाइट की सिचुएशन जो है वो इमरजेंसी सिचुएशन है, एंड इमरजेंसी सिचुएशन के टाइम पर आपकी एड्रीनल मेड्यूला से ये दोनों हार्मोन जो कि कैटेकोलामाइंस हैं, ये रैपिडली सिक्रीट होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जैसे ही आपको प्रिंसिपल ने बुलाया या आपकी क्लास में आपको मैम ने बुलाया, आपको बोला कि बेटा ये बताओ, या आपको डांटा, या आपके सामने शेर आ गया, या अब आपका एग्ज़ाम आने वाला है और आपकी तैयारी नहीं हुई है, तो आपको डर लगना स्टार्ट हो जाता है। और जैसे ही आपको डर लगता है आप अलर्ट हो जाते हो एकदम से, आपका आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आपको पसीने आने स्टार्ट हो जाते हैं, आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, आपके हार्ट का जो कॉन्ट्रैक्शन का स्ट्रेंथ है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अलावा इसकी आपकी रेट ऑफ रेस्पिरेशन बढ़ जाती है, आप तेज़ तेज़ सांसें लेना स्टार्ट कर देते हो, आपकी बॉडी में ये सारी चीज़ें होना स्टार्ट हो जाती हैं। एंड यही सारे फंक्शंस हैं आपकी इमरजेंसी हार्मोन के। बताइए कहीं से कुछ डिफिकल्ट है इसको लर्न करना, क्या होगा? <laughs> मान लीजिए कि आपके सामने शेर आ गया, आप अलर्ट हो जाएंगे, आपको डर लगेगा, आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, पसीने आना स्टार्ट हो जाएंगे, रोंगटे खड़े हो जाएंगे, जिसे हम लोग पिल्लो इरेक्शन कहते हैं बेटा। स्वेटिंग होगी, प्यूपिलरी डायलेशन, हार्ट बीट बढ़ जाएगी, अ, रे-, रेट ऑफ रेस्पिरेशन बढ़ जाएगा, स्ट्रेंथ ऑफ हार्ट कॉन्ट्रैक्शन बढ़ जाएगा। और अब अगर आपको यहाँ से भागना है तो भागने के लिए आपको चाहिए एनर्जी, और एनर्जी मिलेगी आपको ग्लूकोज से। तो वो आपके ब्लड के, अ, जो ग्लूकोज लेवल है उसे भी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। ब्लड का ग्लूकोज कैसे बढ़ेगा? ग्लाइकोजन अगर आपकी बॉडी में प्रेजेंट है तो उसे तोड़ तोड़ के ग्लूकोज बनाया जाएगा, लिपिड्स प्रेजेंट है तो उसे तोड़ तोड़ के ग्लूकोज बनाया जाएगा, प्रोटीन प्रेजेंट है उसे, उसे तोड़ तोड़ के ग्लूकोज बनाया जाएगा, एनर्जी गेन की जाएगी। तो ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाना है by stimulating breakdown of glycogen, lipids and proteins. These are the functions of emergency hormone. और मुझे लगता है सबसे ज़्यादा ईजी अगर किसी के फंक्शंस लर्न करना है तो वो इमरजेंसी हार्मोन के ही है बेटा, करेक्ट।
This these are the functions of your emergency hormone. And ये सारे NCERT के पॉइंट्स हैं, ये चीज़ देख लीजिए। स्ट्रेस और इमरजेंसी की सिचुएशन में फटाफट से सिक्रीट हो जाएगा इमरजेंसी हार्मोन, या फिर इसे हम लोग हार्मोन ऑफ फाइट और फ्लाइट भी कह सकते हैं। ठीक है, तो ट्रिपल एफ जैसे ही कंडीशन आई तो क्या होगा, फियर हुआ तो या तो आप फाइट करो या फ्लाइट करो, शेर आया तो डेफिनेटली भाई भाग जाओ, लेकिन अगर एग्जाम आया है तो फाइट करो, करेक्ट। अब हम लोग आ जाते हैं हमारा, ये तो बिल्कुल यहाँ पर ऐसे चुटकियों में ख़त्म हो जाता है। एड्रीनल मेड्यूला के हार्मोन्स के बस नाम आपको पता हो जाए, फंक्शन तो ऐसे लगते हैं कि बस हमारी बॉडी से ही रिलेटेड है, हमारे साथ ही कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हुआ है और हमें याद हो जाते हैं। ठीक है, अब आ जाता है एड्रीनल कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स में आ जाते हैं, जो आपका कॉर्टेक्स है ना बेटा, ये वाला रीजन, ये पढ़ा था हमने, अंदर तो हो गया मेड्यूला, बाहर क्या था कॉर्टेक्स। अब इस कॉर्टेक्स के अंदर बेटा तीन लेयर, तीन लेयर में डिवाइडेड है, सबसे बाहर, सबसे बीच में, फिर अंदर, तीन लेयर है। और अगर आप इसे देखो तो आइसक्रीम जैसा भी कुछ बन जाएगा। एक वो आइसक्रीम आती है कोई कलरफुल वाली, क्या कहते हैं उसको, कसाटा आइसक्रीम, वैसा कुछ लगेगा ये। ठीक है, इस तरीके से आपकी तीन लेयर्स बन जाएंगी। तो हम लोग तीन कलर से बना लेते हैं। ठीक है, पूरे में मैं ड्रॉ नहीं कर रही हूँ बेटा, तीन लेयर्स बना लेते हैं इसकी। दिख रहा है ये कलर, हम्म, ठीक है। तो हमने आ, एक बनाई आउटर लेयर, एक बनाई मिडल लेयर, एक बनाई इनर लेयर। ठीक है, तो आउटर से इनर लेयर के नाम है अलग-अलग, जिनका फर्स्ट वाली लेयर जो आपकी आउटर लेयर है इसका नाम है zona glomerulosa, glomerulosa. Middle layer का नाम है बेटा जोना फैसिकुलेटा, ठीक, एंड इनर लेयर का नाम है जोना रेटिकुलरिस। ठीक, अब इसे याद कैसे रखेंगे, जी एफ आर याद रख लीजिए। ठीक, जी एफ आर याद रख लीजिए, हो गया zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticularis, outer से इनर। ठीक है, ये हो गया। अब ये जो बेटा आपकी तीनों लेयर्स हैं ये कई सारे हार्मोन सेक्रीट करती हैं जिन्हें हम लोग कलेक्टिवली कहते हैं कॉर्टिकॉइड्स। ठीक है, क्या कहते हैं जिन्हें हम लोग कलेक्टिवली कॉर्टिकॉइड्स। कैटेकोलामाइंस कहाँ से रिलीज होते थे? एड्रीनल मेड्यूला से। ठीक, लेकिन कॉर्टेक्स से जो रिलीज होते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? कॉर्टिकॉइड्स। इतनी बात याद रखिएगा। ठीक, कॉर्टिकॉइड्स कहते हैं। अब तीनों से अलग-अलग कॉर्टिकॉइड रिलीज होंगे, जैसे कि आपका जोना ग्लोमेरुलोसा आउटर जो लेयर है बेटा उससे सेक्रीट होते हैं मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स।
इनसे सेक्रेट होते हैं मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। ठीक है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स का मतलब ये है कि हमारी बॉडी में कहीं ना कहीं मिनरल्स का बैलेंस करेंगे ये, तो आपकी बॉडी में वाटर और इलेक्ट्रोलाइट का बैलेंस ये करते हैं। ठीक, ग्लोमेरुलोसा से क्या सेक्रेट होंगे? मिनरलोकॉर्टिकॉइड, जो कि आपके बॉडी में मिनरल्स का बैलेंस करेंगे, रेगुलेशन करेंगे, जैसे कि वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट का बैलेंस करेंगे। ठीक है, एंड मेन मिनरलोकॉर्टिकॉइड की बात की जाए तो aldosterone is the main mineralocorticoid. आपको याद होगा जब हमने किडनी फंक्शंस पढ़े थे तो वहाँ पर एल्डोस्टेरॉन का जिक्र हुआ था, जो कि आपके, अ, reabsorption of sodium ion, water को बढ़ाता था रीनल ट्यूब्यूल से। एंड इनके, अ, बाहर हमने देखा था ना कि पोटेशियम आयन बाहर जाते थे, पोटेशियम आयन और फॉस्फेट आयन को एलिमिनेट करवाता था। वहीं हमने ये पढ़ा था कि भाई अब जैसे ये हुआ तो बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम रेगुलेट हो गया ना, अ, ब्लड में से, ब्लड में हमने वाटर को रीएब्जॉर्ब करवा लिया, एक्स, एक्सेस वाटर था तो उसे बाहर कर दिया, तो बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम को रेगुलेशन हो गया, बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम रेगुलेट हो गया। दूसरी बात, ब्लड प्रेशर रेगुलेट हो गया। हम लोग पढ़ते थे ना, जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ा तो ये होगा, ब्लड प्रेशर कम हुआ तो ये होगा, तीन मैकेनिज्म हम लोग पढ़ कर आए थे, तो वो यही है। ठीक है, और ऑस्मोटिक प्रेशर को रेगुलेट करेगा। ये सब कुछ रिलेट करके हम लोग रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन में पढ़कर आ चुके हैं। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो एक बार उसे टू एक्स पर भी जाकर देखेंगे ना तो बहुत आपको ऐसा लगेगा कि ये तो भाई इसके फंक्शंस याद करना बहुत ईजी है। अगेन दिस चैप्टर का नाम ही बेटा integration है, समझ रहे हैं, coordination एंड integration, तो आपको इंटीग्रेट करना ही है। ठीक है, ये हो गया आपका मिनरलोकॉर्टिकॉइड। इतने से फंक्शन है और ये NCERT में थोड़ा आगे पीछे करके लिखा हुआ है, यहीं पर आपको ऐसे ही लिखना है। NCERT का पैराग्राफ आप अपनी बुक में साथ में भी रख सकते हैं, आप देखेंगे, मैं आपको दिखाऊं, मेरे पास बुक है बेटा, अगर आप देख पा रहे होंगे, मुझे नहीं लगता कि कैमरा में उतनी ईजीली आपको दिखेगी, बट अगर आप देखेंगे ना आपके पास में बुक होगी, मैं आपको बता देती हूँ किस जगह पर लोकेटेड है, 337 पेज नंबर पर, ये देखिए कुछ इस तरीके से, बहुत ही ज़्यादा ये समझ पा रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मिक्स करके पैराग्राफ्स दिए हुए हैं। आप देख पा रहे कि दो तीन पैराग्राफ में आपकी Adrenal gland को ख़त्म किया हुआ है एंड वहाँ पर सब कुछ मिक्स करके दिया हुआ है। अगर इस तरीके से लिख लोगे तो याद करना ईजी हो जाएगा। मैंने कुछ अपनी तरफ से ऐड नहीं किया है, सब कुछ NCERT ही है, बट NCERT को क्लियरली लिख लिया जिससे कि आपको भी याद हो जाएगा और आप लोग अच्छे से मेमोराइज कर पाएंगे। भाई क्यों एक ही चीज़ को दस बार पढ़ना जब आपको दो बार में याद हो जाएगी, दस बार आप रिवाइज करेंगे ना। ठीक है, <coughs> सेकेंड लेयर जो मिडिल लेयर है, जी के बाद में एफ आता है, यानी कि फैसिकुलेटा, <coughs> और ये सेक्रेट करती है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। भाई ये क्या बात हुई, आप इधर से भी तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड रिलीज करवा सकते थे। देखिए जी से रिलीज होते थे मिनरलोकॉर्टिकॉइड, जबकि एफ से रिलीज होते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ये गलत मत कीजिएगा, ऐसा नहीं कि ग्लोमेरुलोसा से मैम ग्लूकोकॉर्टिकॉइड रिलीज नहीं हो सकते क्या, ये गलती मत कीजिएगा। ग्लोमेरुलोसा से रिलीज होंगे मिनरलोकॉर्टिकॉइड, जबकि फैसिकुलेटा से सेक्रेट होंगे ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ये प्लीज़ आप याद रख लीजिएगा। बस ये याद रखिएगा जिसका जो है वो नहीं होता है। जैसे मेड्यूला का डेवलपमेंट एक्टोडर्मल था,
एंड कॉर्टेक्स का डेवलपमेंट मीजोडर्मल था, सेम ऐसा यहाँ पर उल्टा है, ठीक है। सेक्रेट ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। अब ग्लूकोकॉर्टिकॉइड क्या करेंगे, आपके ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व है, ठीक है। क्या करेंगे, आपके नए ग्लूकोज को फॉर्म करना स्टार्ट कर देंगे ये। ग्लूकोनियोजेनेसिस यानी कि नया ग्लूकोज, ग्लूकोनियो मतलब नया ग्लूकोज फॉर्म करेंगे, जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन, ग्लूकोनियोजेनेसिस करवाएंगे। लिपोलाइसिस करवाएंगे मतलब लिपिड को ब्रेक कर करके ग्लूकोज बनवाएंगे। प्रोटियोलाइसिस मतलब प्रोटीन को ब्रेक कर करके ग्लूकोज बनवाएंगे। दूसरा, सेल्स को रोक लेंगे कि अमीनो एसिड अभी आपको नहीं लेने हैं, हमें तो ग्लूकोज का लेवल बढ़ाना है, ठीक है। तो inhibit cellular uptake of and utilization of amino acid, amino acid को यूटिलाइज नहीं होने देंगे, ग्लूकोज बनाएंगे। Also involved in maintaining the cardiovascular activity and kidney functions. इसके अलावा कार्डियोवैस्कुलर एक्टिविटी और किडनी फंक्शंस को भी मेंटेन करेंगे ये बेटा। और मेन ग्लूकोकॉर्टिकॉइड की बात की जाए तो it is the cortisol. Cortisol is the main glucocorticoid. अब कॉर्टिकॉइड क्या है, कैटेकोलामाइंस क्या है, कॉर्टिसोल क्या है, ये सब कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ओके। ये चीज़ें आपको अगर आप एक पेज पर लिख लेंगे तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। Cortisol is the main glucocorticoid and ये basically anti inflammatory reactions produce करता है और आपके इम्यून रिस्पॉन्स को सप्रेस करता है। दूसरा, आपके आरबीसी प्रोडक्शन को बढ़ाता है। आरबीसी प्रोडक्शन एक और जगह हम लोग पढ़ कर आए हैं अभी अभी इसी lecture में, कहाँ पढ़ के आए हैं वो आप मुझे कमेंट में बताएंगे। एंड कॉर्टिसोल ने भी आरबीसी प्रोडक्शन में अपना पार्टिसिपेट दिया है, ठीक है। तो आरबीसी प्रोडक्शन साइड में लिख के लिख लीजिए कौन कौन करवा रहा है, ठीक है। थर्ड आता है zona reticularis. Zona reticularis inner, जो आपकी लास्ट वाली लेयर है, इनर लेयर, ये प्रोड्यूस करती है या सेक्रीट करती है सेक्स कॉर्टिकॉइड, जिन्हें हम लोग एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड भी कहते हैं बेटा। इसमें एंड्रोजन यानी कि आपका टेस्टोस्टेरोन भी आता है बेटा, ठीक, ये बात ध्यान से सुन लीजिएगा। इसमें आपका टेस्टोस्टेरोन भी आता है और ईस्ट्रोजन भी आता है, ईस्ट्रोजन भी सिक्रीट करता है। अब देख लीजिए, testosterone is the male hormone, जबकि oestrogen is the female hormone. और देखा जाए Adrenal gland तो मेल फीमेल दोनों में प्रेजेंट है। इसका मतलब आप अगर मेल हैं तो आपकी बॉडी में ईस्ट्रोजन है, और मैं अगर फीमेल हूँ तो मेरी बॉडी में भी टेस्टोस्टेरोन है। बट डिफरेंस इज दिस कि इनका सेक्रेशन का अमाउंट कितना है। अगर आप मेल हैं तो ईस्ट्रोजन ज़्यादा है, अगर आप फीमेल हैं, अगर आप मेल हैं तो टेस्टोस्टेरोन ज़्यादा है, बट अगर आप फीमेल हैं तो ईस्ट्रोजन ज़्यादा है। अब यही अगर डिसरप्ट हो जाए तो आपने नोटिस किया होगा कि इन्हीं फीमेल्स को कभी-कभी, अ, बियर्ड जैसे कुछ हेयर ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाती है। That is due to increase testosterone level from adrenal medulla, adrenal cortex, ठीक। और वहीं कुछ मेल्स में गायनेकोमेस्टिया यानी कि ब्रेस्ट का डेवलपमेंट होना स्टार्ट हो जाता है, that is due to increase level of oestrogen in their body.
समझ रहे हैं? तो you also have female hormone if you are a male and you also have male hormone if you are a female, but दोनों का जो लेवल है वो डिपेंड करता है, फीमेल में ईस्ट्रोजन ज़्यादा है एंड मेल्स में टेस्टोस्टेरोन। गड़बड़ हुआ तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। और ये एन, इतना तो पॉइंट मैं आप, आपको एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता रही हूँ। NCERT में जो मेंशन पॉइंट है, सेक्स कॉर्टिकॉइड है, तो जैसे ही प्यूबर्टी आई तो आपके एक्सियल हेयर्स, फेशियल हेयर्स को ए, ए, क्या है डेवलप, ग्रोथ करवाना स्टार्ट करवा देता है। Pubic hairs, axial hairs and facial hairs, ठीक है। तो प्यूबिक हेयर्स जो भी आपके डेवलप हो रहे हैं at the time of puberty आपके डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में, एंड फेशियल हेयर्स को भी जैसे कि मेल्स में ये ग्रोथ करवाता है, ठीक। इतना है बेटा आपका एड्रीनल ग्लैंड। अब देखिए जितना मैं समझ पा रही हूँ, जितना मैंने आपको यहाँ करवाया ना कॉर्टेक्स, इस पूरे कॉर्टेक्स को आप एक, अ, सिंगल शीट में भी बना सकते हैं, है ना, एक सिंगल शीट में भी आप बना सकते हैं। मैंने आपको इस जिस तरीके से जैसे मैंने पॉइंट्स लिखवाए हैं इसी फॉर्मेट में आप पॉइंट्स लिख लीजिएगा, कभी भी एड्रीनल ग्लैंड आपको कंफ्यूज नहीं करेगी, ठीक है। तो इतना हो गया आपका एड्रीनल ग्लैंड। अब इसके बाद में आपको दिया हुआ है पेनक्रियास। पेनक्रियाज हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको डिफरेंट टाइप ऑफ ग्लैंड्स भी बताना चाहूँगी कि pancreas is a different type of gland. Basically these are the endocrine glands and pancreas is a exocrine gland. बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट है, दो मिनट का कॉन्सेप्ट है, वो मैं आपको समझाऊंगी, पेनक्रियाज समझाऊंगी। इसके बाद में बचेंगी आपके टेस्टिस, ओवरीज और mechanism of hormone action and जो आपका नेचर ऑफ हार्मोन है वो हम लोग पढ़ेंगे और आपका चैप्टर डन एंड डस्टेड हो जाएगा। जो मेजर ग्लैंड्स हैं वो हम लोग पिट्यूटरी को बहुत अच्छे से पढ़कर आ गए। इसके बाद में एड्रिनल ग्लैंड जहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन होता है वो हमने आज कवर किया। कल हम लोग करेंगे कवर आपकी टेस्टिस एंड ओवरीज एंड इसके अलावा पेनक्रियाज जहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन होता है। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही, बट हाँ NCERT को पढ़ के कोई भी डाउट हो तो doubt group में डाल दीजिएगा, नो डाउट मैं वहाँ पर आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगी बेटा। एंड इसके अलावा कोई और सब्जेक्ट में भी डाउट होता है तो ग्रुप स्टडी कीजिए, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है वो आपके लिए, वहाँ पर कोई फालतू की बातें नहीं होंगी, बिल्कुल आपको स्टडीज़ करने का ही मौका मिलेगा। इस चैनल पर आपको नोट्स भी मिल जाएंगे जैसे ही चैप्टर एंड होगा, और अगर आप Instagram यूज़र हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के लिए आप वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारे Instagram channel को, but it is not necessary कि आप Instagram अकाउंट जाकर बनाएं। अगर आपका ऑलरेडी है, आप उसे यूज़ कर रहे हैं, आपने कुछ थोड़े बहुत जो, अ, ब्रेक लेकर थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट के लिए, तो आप वहाँ पर जाकर भी कुछ नॉलेज और ऐड कर सकते हैं अपने साथ। और अगर आप चाहते हैं कि ईजिली आपको, अ, जो वीडियोस हैं उन्हें फटाफट से आप तुरंत देख लें, जैसे ही अपलोड हो आप देख लें, तो उसके लिए चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करते हैं तो जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगी नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा और आपको जाके सर्च नहीं करना पड़ेगा। तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और नेक्स्ट लेक्चर के लिए प्रिपेयर हो जाइए। आज के लेक्चर के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.